नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का video हमारा electrical drawing पर है और ये electrical drawing का part 7 है। दोस्तों, Part 6 वाले video में हमने इस कंट्रोल सर्किट को ड्रॉ किए थे। दोस्तों, ये जो आप कंट्रोल सर्किट देख रहे हैं उसको हमने इन दो मोटर के लिए ड्रॉ किए थे। अब इन दोनों मोटर के लिए हमने सिंपली स्टार्टर ड्रॉ नहीं किया था, इनमें हमने चार लॉजिक को ऐड किया था और इन लॉजिक के हिसाब से हमने सर्किट को ड्रॉ किए थे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के इस video के द्वारा हमारा जो ये सर्किट है इस सर्किट को और मॉडिफाई करेंगे, यानी इसमें और Electrical इक्विपमेंट को हम जोड़ेंगे। दोस्तों, एयर फैन का उपयोग हम कूलिंग के लिए करते हैं, यानी कि कोई गर्म लिक्विड होता है उसको ठंडा करने के लिए हम एयर फैन का उपयोग करते हैं। अब देखिए दोस्तों, जो लिक्विड होता है उसको यहाँ तक पहुँचाने के लिए हम एक मोटर का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो इस मोटर के द्वारा हम क्या करते हैं, लिक्विड को यहाँ तक पहुँचाते हैं। फिर उसके बाद ये जो मोटर होती है वो उस लिक्विड को ठंडा करती है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास में एक और मोटर आ गया। तो अब हम इस मोटर के लिए स्टार्टर को ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे हम सिंपली स्टार्टर को ड्रॉ नहीं करेंगे, इस स्टार्टर के लिए हम कुछ लॉजिक यूज करेंगे। ठीक है, तो लॉजिक क्या होगा दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है उसको हम सिंपली स्टार्ट नहीं करेंगे, बल्कि इन दो मोटर में से कोई भी एक मोटर जब चालू होता है तो उसके कुछ समय बाद ये वाली मोटर स्टार्ट हो जानी चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम इस मोटर को ऑटो मैनुअल सेलेक्टर स्विच के द्वारा भी ऑपरेट करेंगे, यानी कि यदि हमें मैनुअली चालू करना है, टाइमर के द्वारा चालू नहीं करना, मैनुअली चालू करना है तो हम यहाँ पे इसको चालू कर सके, उसके लिए हम यहाँ पे एक सेलेक्टर स्विच का उपयोग करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, इसके लिए हम सर्किट को ड्रॉ करते हैं। दोस्तों, लास्ट video में मैंने आपको ये कंट्रोल सर्किट ड्रॉ करके दिखाया था। दोस्तों, ये जो कंट्रोल सर्किट है इसमें मैंने एक मिस्टेक कर दिया था। क्या मिस्टेक किया था दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो हमारा ओवरलोड रिले का symbol है उसमें मैंने सिंपली NONC कॉन्टैक्ट को शो कर दिया। ठीक है, इस symbol को देखने के बाद हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि ये किस चीज़ का NONC कॉन्टैक्ट है। ठीक है, तो जो हमारा ओवरलोड रिले होता है उसका NONC का कॉन्टैक्ट का symbol कुछ इस प्रकार से होता है। यदि आप ओवरलोड रिले का NONC कॉन्टैक्ट बनाते हैं तो आपको इस टाइप से ड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि हमारा जो सर्किट था उसको थोड़ा सा चेंजेस करता हूँ, यानी कि ये जो NONC कॉन्टैक्ट थे उनको चेंज कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैंने NONC कॉन्टैक्ट का symbol चेंज कर दिया। ठीक है, ये हमारा NC कॉन्टैक्ट हो गया और ये हमारा NO कॉन्टैक्ट हो गया। ठीक है, किसका NONC कॉन्टैक्ट है, तो ओवरलोड रिले का। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यदि आपने electrical drawing part 6 को नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि ये जो हम सर्किट आज ड्रॉ करने जा रहे हैं वो Part 6 से रिलेटेड है। तो अच्छे से समझने के लिए प्लीज़ उस video को जरूर देख लीजिएगा। उस video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो हमारे मोटर हैं इनको हम नाम दे देते हैं जिससे हमें कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, तो ये जो हमारा पहला मोटर है उसको हम फैन वन बोल लेते हैं। ठीक है, और जो दूसरा मोटर है वो हमारा फैन टू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं फैन टू कर देता हूँ। उसके बाद ये जो हमारा मोटर है इसको हम पंप मान लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे सिंपली पंप लिख देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा फैन वन हो गया, ये हमारा फैन टू हो गया और ये हमारा पंप हो गया। दोस्तों ये जो हमारा सर्किट है इसमें स्पेस नहीं बचा कि हम और सर्किट को ड्रॉ कर सके। ठीक है, तो इसको हम क्या करते हैं कि अलग-अलग पेज में डिवाइड कर देते हैं। ये जो हमारा सर्किट है वो फैन वन के लिए सर्किट हो गया। ठीक है दोस्तों, अब दूसरे पेज में जो हमारा सर्किट होगा वो फैन टू के लिए हो जाएगा। उसके बाद हम तीसरे पेज में हमारा जो पंप है उसके लिए सर्किट को ड्रॉ करेंगे। ठीक है दोस्तों, जो हमारा तीसरा पेज होगा उसमें हमें ये वाली फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई लेकर जाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं इसका नाम लिख देता हूँ कि ये हमारा किसके लिए हो जाएगा कंट्रोल सर्किट, पंप का। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे पंप कंट्रोल सर्किट लिख दिया, यानी कि यहाँ पे हम जो सर्किट ड्रॉ करेंगे वो पंप के लिए होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे हमारे पास में पंप है। अब ये जो हमारा पंप है इसको चालू और बंद करने के लिए हमें एक स्टार्टर की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसके लिए DOL starter का उपयोग करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमारा पंप के लिए स्टार्टर होगी। ठीक है, ये सिंपल DOL starter. ठीक है, इसमें हमने किसी प्रकार का लॉजिक यूज नहीं किया है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा पंप होगा इसके लिए हम दो लॉजिक यूज करेंगे। तो दोस्तों लॉजिक हमारा ये था कि ये जो हमारा मोटर है उसको स्टार्ट करने के लिए हम एक टाइमर का उपयोग करेंगे। ठीक है, यानी कि यदि हम फैन वन को ऑन करते हैं तो कुछ समय बाद हमारा ये मोटर जो है वो ऑन हो जाना चाहिए। इसी प्रकार से यदि हम फैन टू को भी ऑन करते हैं तो ये जो हमारा मोटर है वो कुछ समय बाद ऑन हो जाना चाहिए। दोस्तों ये जो हमारा मोटर है उसको कुछ समय बाद चालू करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक टाइमर का उपयोग करेंगे। ठीक है, अब जो हमारा टाइमर होगा वो ON DELAY TIMER होगा। ON DELAY TIMER का उपयोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पे मोटर को स्टार्ट कमांड देने के कुछ समय बाद ऑन करना है। तो यानी कि फैन वन को जब हम चालू करेंगे तो उसके कुछ समय बाद में हमारा जो मोटर है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए हम यहाँ पे टाइमर का उपयोग कर रहे हैं, वो भी ON DELAY TIMER। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यदि आपको ON DELAY TIMER और OFF DELAY TIMER के बीच में डिफरेंस नहीं मालूम तो उसके लिए एक video बनाया हूँ, उस video को आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम इस टाइमर को कंट्रोल सर्किट में ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, तो इस टाइमर को मैं सिंपली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ये जो हमारा फैन वन का कंट्रोल सर्किट है उसमें मैंने इसको पेस्ट कर दिया। दोस्तों ये जो हमारा टाइमर होता है उसमें दो टर्मिनल होते हैं, ए वन और ए टू। ठीक है, ए वन टर्मिनल पे हम फेज सप्लाई देते हैं और ए टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई देते हैं। तो हम क्या करते हैं, ए टू टर्मिनल को सिंपली न्यूट्रल सप्लाई के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा टाइमर होगा उसको हमें फैन वन के सर्किट और फैन टू के सर्किट में कनेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये जो हमारा टाइमर है उसको हम फैन वन के सर्किट में क्यों कनेक्ट करें इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। देखिए ये जो हमारा टाइमर है उसको कब ऑपरेट होना चाहिए, जब हम फैन को चालू करते हैं, यानी कि जब हम फैन वन को स्टार्ट करते हैं तब भी टाइमर का काउंटडाउन चालू होना चाहिए, और यदि हम फैन टू को भी स्टार्ट करते हैं तब भी काउंटडाउन चालू होना चाहिए, यानी कि हमें यहाँ पे दो टाइमर का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमने एक टाइमर को न्यूट्रल सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अब जो ए वन टर्मिनल है उसको हमें फेज सप्लाई देना है, तो इसको हम फेज सप्लाई कहाँ से दें? देखिए तो ये जो हमारा टाइमर है उसको कब ऑपरेट करना है, जब हम इस मोटर को स्टार्ट करें, यानी कि फैन वन को जब हम स्टार्ट करेंगे तब हमारा टाइमर भी ऑपरेट होना चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए हम इसको स्टार्ट पुश बटन के नीचे से सप्लाई देंगे। ठीक है, यानी कि होल्डिंग सर्किट जो हमारा है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, ए वन टर्मिनल को फेज सप्लाई दे दिया और ए टू टर्मिनल को न्यूट्रल सप्लाई दे दिया। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो टाइमर था उसके कॉइल में सप्लाई चला गया। तो दोस्तों जिस प्रकार से हमने फैन वन के कंट्रोल सर्किट में हमने टाइमर को कनेक्ट किए थे, same to same fan two के सर्किट में भी टाइमर को कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा जो टाइमर था उसके कॉइल में सप्लाई चला गया। अब देखिए जो हमारा टाइमर होता है दोस्तों, उसमें कुछ ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होते हैं, ठीक है। टाइमर के ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का symbol यहाँ पे दिखाया गया है। दोस्तों हमारा जो टाइमर होता है उसमें तीन टर्मिनल होते हैं, एक कॉमन टर्मिनल, एक एनसी टर्मिनल और एक एनओ टर्मिनल होता है, ठीक है। अब इस कॉन्टैक्ट को हम किस प्रकार से हमारा जो पंप है उसमें कनेक्ट करेंगे उसके बारे में सीख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा टाइमर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। कॉपी करने के बाद मैं क्या करूंगा कि हमारा जो पंप का कंट्रोल सर्किट है उसमें पेस्ट करूंगा। तो ये हमारा टाइमर का N O N C contact हो गया, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये जो हमारा टाइमर का कॉन्टैक्ट है उसको हमें कहाँ पे कनेक्ट करना है, जिससे कि ये जो हमारा फैन है उसको स्टार्ट करने के कुछ समय बाद हमारा जो ये पंप है वो स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे बात आती है स्टार्ट की। दोस्तों यदि हमें कॉन्टेक्टर के लिए स्टार्ट सर्किट बनाना है तो हम हमेशा स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए आप ये जो हमारा कॉमन टर्मिनल है टाइमर का, ठीक है, यानी कि पंद्रह नंबर टर्मिनल, उसमें हम यहाँ से सप्लाई को लेके जाएंगे, ठीक है, यहाँ से। तो मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो हम यहाँ पे मैंने क्या किया है, हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसके ऊपर वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो टाइमर का एन ओ एन सी कॉन्टैक्ट है उसके पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट करिए। अब देखिए दोस्तों ये जो हमारा टाइमर का कॉन्टैक्ट है इसमें हम कौन सा टर्मिनल यूज करें, एनसी कॉन्टैक्ट यूज करें या फिर एनओ कॉन्टैक्ट यूज करें। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एनओ कॉन्टैक्ट यूज करना पड़ेगा। एनओ कॉन्टैक्ट यूज करेंगे दोस्तों क्योंकि ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है वो बंद कंडीशन में पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा, ठीक है। और जब हम इस टाइमर में पावर सप्लाई देंगे यानी कि टाइमर को ऑपरेट कराएंगे तब ये पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देता है, इसलिए हम यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके अठारह नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। ये जो हमारा अठारह नंबर का टर्मिनल था उसको हमने स्टार पुश बटन के आउटगोइंग वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, यानी कि कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे हमारा जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है उसको हमने उपयोग कर लिया। अब देखिए यहाँ पर हम दो टाइमर का उपयोग कर रहे हैं, फैन वन में भी टाइमर का connection किया और फैन टू में भी टाइमर का उपयोग किया, ठीक है। तो दोस्तों जिस प्रकार से हमने फैन वन का जो कंट्रोल सर्किट है उसमें जो टाइमर कनेक्ट किए थे उसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है उसको पंप के सर्किट में connection किए थे, उसी प्रकार से फैन टू का जो टाइमर है उसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का उपयोग हम पंप के सर्किट में भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं सिंपली इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे इस connection सेम टू सेम होगा। इस वायर को हम सीधा पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ भी शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको शॉर्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह नंबर टर्मिनल को पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर दिया। अब जो हमारा सेकंड टाइमर है उसमें भी हम अठारह नंबर टर्मिनल का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो इसको भी हम सिंपली कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने अठारह नंबर टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने दो टाइमर का उपयोग किया। तो यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है वो किसका है उसके लिए हम यहाँ पे नाम लिख देते हैं जिससे कि हमें कंफ्यूजन ना हो। तो दोस्तों ये जो हमारा फैन वन के कंट्रोल सर्किट में हमने टाइमर लगाए थे उसको हम टी वन मान लेते हैं। अब जो हमारा दूसरा टाइमर है इसको हम टी टू मान लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे इसका नाम टी टू कर देता हूँ, ठीक है। अब जो इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हमने यूज किए थे उन पे नाम लिख देते हैं। तो पहला टाइमर का N O N C contact हमारा टी वन हो गया और दूसरा हमारा टी टू हो गया, यानी कि ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो टाइमर वन का हो गया और ये ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट टाइमर टू का हो गया। दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे तीन ऑप्शन होगा इस पंप को स्टार्ट करने के लिए। पहला तो हम पुश बटन के द्वारा स्टार्ट कर सकते हैं, दूसरा यदि हम फैन वन को स्टार्ट करते हैं तो उसके टाइमर के द्वारा भी ये मोटर स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि पंप हमारा स्टार्ट हो जाएगा। और यदि हम फैन टू को भी स्टार्ट करते हैं तो उसके द्वारा भी हमारा जो पंप है वो स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने टाइमर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का उपयोग किया है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट कमांड के लिए हमारा टाइमर का उपयोग हो चुका है, यानी कि हमारा जो पहला लॉजिक था पंप को हमें टाइमर के द्वारा स्टार्ट करना है, उसके लिए कंट्रोल सर्किट हो चुका है, ठीक है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपके लिए एक छोटा सा टारगेट रखना चाहता हूँ। यदि आपको ये video अच्छा लगे तो दोस्तों इस video पे कम से कम 200 लाइक और 100 कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आप देखिए यहाँ पे हमारा दूसरा लॉजिक ये था, यहाँ पे हमें ऑटो मैनुअल स्विच का उपयोग करना है, ठीक है दोस्तों। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा पंप का कंट्रोल सर्किट है, इस सर्किट में हमें ऑटो मैनुअल स्विच का उपयोग करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा ऑटो मैनुअल स्विच होता है। यहाँ पे हमारे पास तीन पोजीशन है, मैनुअल पोजीशन, ऑफ पोजीशन और ऑटो पोजीशन, ठीक है। ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है इसका symbol कुछ इस प्रकार से होता है, ऑटो ऑफ मैनुअल, ठीक है। इस ऑटो मैनुअल स्विच को मैं सीधा कॉपी कर लेता हूँ। अब हमें इसको पंप के सर्किट में कनेक्ट करना है, क्योंकि हमारा जो पंप है उसको ऑटो और मैनुअल के द्वारा ऑन करना है। तो यहाँ पे जो symbol है उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमें ऑटो और मैनुअल यूज करना है, यानी कि यदि हम ऑटो पे करते हैं तो टाइमर के द्वारा ऑपरेट होना चाहिए, और यदि हम मैनुअल पे करते हैं तो हमारा जो पुश बटन है उसके द्वारा हमारा पंप ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इस सर्किट को ब्रेक करना पड़ेगा, यानी कि टाइमर का जो connection है उसको अलग करना पड़ेगा और जो हमारा पुश बटन के द्वारा सर्किट बन रहा है उसको अलग करना पड़ेगा। तो मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, ठीक है, यानी कि अलग-अलग कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे टाइमर का सर्किट अलग कर दिया और जो ड्यूअल स्टार्टर का सर्किट है उसको अलग कर दिया, ठीक है। अब हम किस प्रकार से इस सेलेक्टर स्विच का connection करेंगे देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पे हमारा जो सेलेक्टर स्विच है उसको टर्मिनल को पता करने के लिए कि किस टर्मिनल का हम उपयोग किसके लिए करेंगे उसको जानने के लिए आप क्या करोगे, ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है उसको मैनुअल पोजीशन पे रख दीजिए, ठीक है। उसके बाद किन्हीं भी दो टर्मिनल पे आप मल्टीमीटर के द्वारा कंटिन्यूटी करिए, ठीक है। अब जिन दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगी वो टर्मिनल हमारा मैनुअल के लिए हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस सेलेक्टर स्विच को ऑटो में डाल देंगे और ऑटो में करने के बाद जिन दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है वो हमारा ऑटो का टर्मिनल हो जाएगा। तो चलिए इसका connection करते हैं। अब देखिए ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच का symbol है उसको हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। मैंने यहाँ पे इसका connection कर दिया, ठीक है। अभी देखिए ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है उसका पोजीशन ऑफ दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे जो ये symbol है वो जिस पे रहेगा वो कंडीशन दिखाएगा, यानी कि उस पोजीशन पे सेलेक्ट करने पे ये सर्किट वर्क करेगा, ठीक है। तो इसको हमें मैनुअल पे करना है, तो मैं इसको थोड़ा सा डाउन करके मैनुअल सेलेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि ये जो हमारा सर्किट है वो मैनुअल पे काम करेगा, यानी कि ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है उसको हम यदि मैनुअल पे सेलेक्ट कर दे तो ये वाला सर्किट काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मैनुअल का connection कर दिया। अब जो हमारा सेलेक्टर स्विच है उसको ऑटो में connection करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सीधा कॉपी पेस्ट कर लेंगे, यानी कि हमें दो अलग-अलग सेलेक्टर स्विच दिखाना पड़ेगा, ठीक है।
यहाँ पे हम केवल एक सेलेक्टर स्विच यूज कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन सर्किट में हमें दो अलग-अलग सेलेक्टर स्विच का symbol दिखाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हमें शो करना है कि यदि हम मैनुअल पे ऑपरेट करेंगे तो ये वाला सर्किट ऑन होगा, ठीक है, और यदि हम सेलेक्टर स्विच के द्वारा ऑटो में सेलेक्ट कर देते हैं तो हमारा ये वाला सर्किट काम करेगा। अब देखिए यहाँ पे जो सेकंड टर्मिनल था उसको हम यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपली एक वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। जो हमारा ऑटो मैनुअल का सेलेक्टर स्विच था उसका जो ऑटो वाली टर्मिनल थी उस टर्मिनल में से हमने दो वायर को कनेक्ट किया, ठीक है। उन दोनों वायर में से एक वायर को हम क्या करेंगे कि जो हमारा पहला टाइमर था उसके पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे और जो दूसरा वायर था उसको दूसरे टाइमर के पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस प्रकार से connection किया जाएगा। हमारा जो सेलेक्टर स्विच था उसमें चार टर्मिनल थे, दो टर्मिनल हमारा मैनुअल के लिए हो गया और दो टर्मिनल हमारा ऑटो के लिए हो गया। तो जो एक टर्मिनल बच गया उसको पावर सप्लाई हम क्या करेंगे, यहाँ से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, यानी कि स्टॉप पुश बटन के आउटगोइंग वाले टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ऑटो मैनुअल सेलेक्टर स्विच का connection कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा फैन वन था और जो हमारा फैन टू था, इसमें हमने अलार्म और ट्रिप इंडिकेशन लैम्प का connection किया था, ठीक है। तो हमारा जो पंप का सर्किट है उसमें भी हम इसका connection कर देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली इनको कॉपी पेस्ट करके connection कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अलार्म का और इंडिकेशन लैम्प का connection कर दिया हूँ, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा अलार्म और इंडिकेशन लैम्प का connection है उसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, क्योंकि इसका एक्सप्लेनेशन मैं Part 6 वाले video में ऑलरेडी कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर होती है वो किसका है, तो ये के थ्री का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है। तो ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ किए थे हमने, ये हमारा के थ्री का हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पर और यहाँ पे उपयोग किया था, ठीक है। तो इसका भी नाम हम चेंज कर देते हैं, क्योंकि ये जो हमारा कॉन्टैक्ट है वो के थ्री का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है, और ये भी के थ्री का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे इनका नाम चेंज कर दिया, जिससे हमें पता चल जाए कि ये एनओ कॉन्टैक्ट इस कॉन्टेक्टर का है और ये भी एनओ कॉन्टैक्ट इसी कॉन्टेक्टर का है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो हमारा सर्किट है वो किस प्रकार से काम करेगा उसके बारे में आप थोड़ा सा देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा कंट्रोल फ्यूज लगाया गया, उसके बाद में ओवरलोड रिले लगाया गया। अब यदि मोटर ट्रिप होता है तो ये ओवरलोड रिले ओपन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, यानी कि पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा और जो हमारा पंप है वो बंद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब जो कंट्रोल सप्लाई जाती है वो स्टॉप पुश बटन में जाती है, ठीक है। तो यहाँ से स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके हम मोटर को बंद कर सकते हैं। अब जो पावर सप्लाई गई वो सेलेक्टर स्विच में चली गई, ठीक है। यदि हम सेलेक्टर स्विच के द्वारा मैनुअल पोजीशन सेलेक्ट करते हैं तो ये वाली सर्किट वर्क करेगा, ठीक है, यानी कि हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके मोटर को स्टार्ट कर सकते हैं। और यदि हम सेलेक्टर स्विच को ऑटो में सेलेक्ट करके रखते हैं तो हमारा जो मोटर है वो स्टार्ट पुश बटन के द्वारा स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे पावर सप्लाई नहीं रहेगी, ठीक है दोस्तों। तो कैसे स्टार्ट होगा, जब हमारा फैन वन है या फिर फैन टू को है उसको ऑन करते हैं तो उसके कुछ समय बाद हमारा जो पंप है वो स्टार्ट होगा, ठीक है। अब कितने समय बाद ऑन होगा वो हमारे टाइमर के सेटिंग पे डिपेंड करता है। जितना टाइम हम टाइमर के में सेट करेंगे उतने टाइम बाद हमारा जो पंप है वो स्टार्ट होगा। दोस्तों ये जो हमने सर्किट बनाए हैं इस सर्किट में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है दोस्तों आप देख लीजिए।
जब हम मोटर को मैनुअल में स्टार्ट और स्टॉप करते हैं तो अच्छे से होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने पे मोटर स्टार्ट हो जाएगी और स्टॉप पुश बटन को प्रेस करने पे स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। मैनुअल कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जब हम सेलेक्टर स्विच को ऑटो में सेलेक्ट करके रखते हैं दोस्तों, तो देखिए ये वाला सर्किट काम करता है, ठीक है, यानी कि टाइमर का जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो मोटर को स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, देखिए
अब यदि हमें इस पंप को ऑटो में स्टार्ट करना है, यानी कि टाइमर के द्वारा स्टार्ट करना है, तो हमें केवल सेलेक्टर स्विच को ऑटो में सेलेक्ट कर देना है। ऑटो में सेलेक्ट करने पे ये वाली सर्किट वर्क करेगा, ठीक है। यहाँ से पावर सप्लाई आएगी। यदि हमारा फैन वन स्टार्ट होता है तो टाइमर वन ऑपरेट होगा, और यदि फैन टू स्टार्ट होती है तो टाइमर टू ऑपरेट होगा, ठीक है। तो यदि हमें इस पंप को ऑटो में स्टार्ट करना है तो हम यहाँ पे पुश बटन को प्रेस करके स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो इसको स्टार्ट करने के लिए हमें फैन वन या फिर फैन टू को स्टार्ट करना पड़ेगा। तो एग्जांपल के हम यहाँ पे फैन टू को स्टार्ट करते हैं। जब हम स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा जो फैन है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ साथ में हमारा जो टाइमर है उसमें भी पावर सप्लाई चली जाती है। अब देखिए ये जो हमारा टाइमर है इसमें पावर सप्लाई जाने के बाद इसका काउंटडाउन चालू हो जाती है, यानी कि
जितना टाइम हम इस टाइमर में सेट करेंगे उतना टाइम तक काउंटडाउन करेगा। तो जैसे ही टाइमर का काउंटडाउन पूरा होता है तो इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज होंगे, ठीक है। क्या चेंज होंगे दोस्तों, देखिए जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाती है, ठीक है। यानी कि पंद्रह नंबर टर्मिनल पे जो पावर सप्लाई आ रही थी वो अठारह नंबर टर्मिनल से होके जाने लगेगा। तो यहाँ से पावर सप्लाई यहाँ पे आ जाएगी और यहाँ से होते हुए हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसमें चली जाएगी। अब पावर सप्लाई इसमें आ गया तो हमारा जो पंप है वो चालू हो जाएगा। अब यदि हमें इस पंप को बंद करना है तो हमें जो हमारा फैन रनिंग कंडीशन में होगा उसको हमें बंद करना पड़ेगा। बंद करने के लिए हमें इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों ये जो हमारा सर्किट है इसमें एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, देखिए यदि हमें केवल पंप को बंद करना है, यानी कि हमारा जो फैन टू था वो ऑन था, ठीक है, इसको ऑन ही रखना है, हमें केवल पंप को बंद करना है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हमें पंप को केवल बंद करना है तो हम इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा पंप तो बंद होगा, ठीक है, क्योंकि पावर सप्लाई यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम इस पुश बटन को रिलीज करते हैं तो हमारा पंप दोबारा चालू हो जाएगा। क्यों चालू हो जाएगा दोस्तों, देखिए तो ये जो हमारा टाइमर का N O N C contact है वो ऑलरेडी चेंज ही रहेंगे, क्योंकि ये जो हमारा टाइमर था उसका जो कॉइल है उसका connection हमने फैन के द्वारा दिया है, ठीक है, यानी कि इसका पावर सप्लाई फैन के सर्किट के द्वारा जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे पावर सप्लाई ऑलरेडी रहेगा तो इसके कॉन्टैक्ट के द्वारा दोबारा पावर सप्लाई चली जाएगी और हमारा पंप दोबारा स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब यदि हमें इसको बंद करना है तो हमारे पास एक ऑप्शन है, ठीक है। हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो सेलेक्टर स्विच था उसको हम मैनुअल पोजीशन में डाल सकते हैं, ठीक है, यानी कि सेलेक्टर स्विच को मैनुअल में कर देंगे तो हमारा पंप बंद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप दोबारा ऑटो में करते हैं तो दोबारा स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आपका फैन ऑलरेडी रनिंग कंडीशन में है और जो आपका टाइमर है उसके कॉइल में पावर सप्लाई ऑलरेडी है, ठीक है दोस्तों। तो एक ऑप्शन तो ये हो गया कि आप सेलेक्टर स्विच को चेंज करके आप इसको बंद कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये हो गया कि आप यहाँ पे इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन को लगा के रखेंगे तो आपका मोटर बंद हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन प्रयोग, प्रयोग करना और या फिर सिलेक्टर स्विच को चेंज करना वो अच्छा जम नहीं रहा, ठीक है।
यानी कि कुछ प्रॉब्लम लग रही है, यदि कोई उसको ऑटो में दोबारा सेलेक्ट कर देता है तो क्या होगा, दोबारा हमारा पंप चालू हो जाएगी, ठीक है। या फिर हमें दोबारा पंप फैन को बंद करने के बाद दोबारा आना पड़ेगा इस पंप के पास और उसको दोबारा ऑटो में सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके लिए भी मैं एक सर्किट को बना सकता हूँ जिससे कि हम इस पंप को इस स्टॉप पुश बटन के द्वारा स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हमें इस टाइमर के कॉइल को इंटरलॉक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका जो इंटरलॉकिंग है वो किस प्रकार से करेंगे मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट video में हम इस टाइमर को इंटरलॉक करना सीखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि आपको ये video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ इस video को लाइक कर दीजिएगा और इस video पे जो टारगेट है 200 लाइक्स और 100 कमेंट का वो कंप्लीट कर दीजिएगा। दोस्तों 200 लाइक कंप्लीट होने के बाद ही मैं नेक्स्ट video को अपलोड करूंगा।